Hello friends, Java language सीखने की सीरीज़ में आज हम देखेंगे लेक्चर थ्री का पार्ट वन, जिसमें हम सीख रहे हैं Fundamentals ऑफ JAVA. कमेंट्स। किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कमेंट्स डॉक्यूमेंटेशन और रीडेबिलिटी को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए किया जाता है। जिस तरह से C-Language में हम कमेंट्स बनाते थे स्लैश स्टार स्टार स्लैश के पेयर से, जिसको हम मल्टी लाइन कमेंट भी बोलते हैं, यही सी, C++ और JAVA तीनों में ही वैलिड है। C++ में हम सिंगल लाइन कमेंट्स भी बनाते थे डबल स्लैश से, वही स्टाइल JAVA भी फॉलो करती है, यानी JAVA में आपके पास चॉइस है आप किस तरह से कमेंट्स बनाना चाहते हैं। JAVA आपको एक तीसरे तरह के कमेंट बनाने की फैसिलिटी भी देती है, जिसमें आप स्टार्टिंग करते हैं स्लैश डबल स्टार से और एंड करते हैं स्टार स्लैश से। JAVA की नज़र में ये तीसरे स्टाइल का कमेंट कुछ ज़्यादा ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन के पर्पज़ से ये कमेंट्स वाले स्टेटमेंट कंसिडर किए जाते हैं। ऑटोमेटिकली डॉक्यूमेंटेशन क्रिएट करने के लिए JAVA प्रोवाइड करती है एक प्रोग्राम जिसको कहते हैं JAVA डॉक। जिस तरह से JAVA का कंपाइलर बिन फोल्डर में मिलेगा, बिल्कुल उसी तरह से ये प्रोग्राम भी बिन फोल्डर में ही, में ही होगा। आइडेंटिफायर्स। किसी भी लैंग्वेज में आइडेंटिफायर्स वो सबसे छोटी इकाई होती है, वो शब्द होते हैं जिनका कोई अर्थ होता है, चाहे ये शब्द हमने कंपाइलर को बताए हों, जैसे वेरिएबल का नाम, क्लास का नाम, फंक्शन के नाम, या फिर ये शब्द पहले से कंपाइलर को पता हो, जैसे कि keywords. Identifiers means smallest identifying unit in the program. कई सारे कीवर्ड्स JAVA प्रोवाइड करती है, जिसमें से काफ़ी कुछ आपके फैमिलियर होंगे यदि आप सी, C++ के बैकग्राउंड से हैं। लेकिन आप देख सकते हैं जो लोग C++ बैकग्राउंड से हैं उन लोगों के लिए नोटिस करने वाली चीज़ है कि यहाँ पे ना तो कोई फ्रेंड कीवर्ड है, ना यहाँ पर कोई इनलाइन कीवर्ड है, ना ही यहाँ पर वर्चुअल कीवर्ड है। आप देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें बिल्कुल C++ के कीवर्ड्स वाली ही हैं, जैसे पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड। इसके अलावा यहाँ पे कुछ नए कीवर्ड्स भी शामिल हुए हैं, जैसे इंटरफेस, एक्सटेंड्स, इम्प्लीमेंट्स, इंपोर्ट। ये कुछ नए कीवर्ड्स हैं, सुपर। बाकी इसमें तीन और कीवर्ड्स हैं जो कि रेड कलर से हाईलाइट किए हुए हैं, फॉल्स, नल और ट्रू। ये तीनों बेसिकली, अ, कई ऑथर्स का कहना है कीवर्ड्स नहीं हैं, बल्कि इनको आप कॉन्स्टेंट्स की तरह, लिटरल की तरह ट्रीट करें।
डेटा टाइप्स किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में डेटा टाइप्स जनरली वेरिएबल्स बनाने के काम आते हैं। ये मेमोरी आर्किटेक्चर को स्पेसिफाई करते हैं जहाँ पर हम डेटा को रखने वाले हैं। डेटा टाइप्स दो तरह के होते हैं, primitive data type and non primitive data type. कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कीवर्ड्स के रूप में जो डेटा टाइप प्रोवाइड करती है वो प्रिमिटिव डेटा टाइप्स कहलाते हैं। Java is a strongly typed language. कई सारी ऐसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं जो स्ट्रांगली टाइप्ड लैंग्वेज नहीं है या टाइपलेस लैंग्वेज है। जैसे JavaScript लूजली टाइप्ड लैंग्वेज है, PHP लूजली टाइप्ड लैंग्वेज है, बी लैंग्वेज टाइपलेस लैंग्वेज है। सी, C++ और JAVA तीनों ही स्ट्रांगली टाइप्ड लैंग्वेजेस हैं। तो यहाँ डेटा टाइप का खासा इंपॉर्टेंस होगा। तो डेटा टाइप्स को बेसिकली दो कैटेगरीज में डिफाइन किया गया है, primitive types and user defined data types. Java में एरे को बनाने का तरीका C++ से थोड़ा डिफरेंट है, इसलिए हम तीसरे टाइप के रूप में एरे टाइप्स को समझते हैं। प्रिमिटिव टाइप्स की लिस्ट आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पर कुछ नए डेटा टाइप्स भी इंट्रोड्यूस हुए हैं और कुछ वही पुराने हैं जो आप सी, C++ से पढ़ते हुए आ रहे हैं। इस चार्ट को आप पॉज करके ध्यान से देखिए कि कौन से डेटा टाइप की मदद से बनने वाला वेरिएबल कितनी मेमोरी कंज्यूम करेगा। वेरिएबल किसी भी प्रोग्राम में मेमोरी लोकेशन को दिया गया नाम है जहां पे हम डेटा को स्टोर करने वाले हैं। वेरिएबल बनाने का तरीका सी, C++ जैसा ही है। जैसे हमने इंट टाइप का एक वेरिएबल बनाया काउंटर। यहाँ भी हर स्टेटमेंट के एंड पर सेमीकोलन लगाया जाता है। आप देख सकते हैं स्ट्रिंग नेम, स्ट्रिंग बेसिकली यहाँ पे एक क्लास का नाम है, तो आप कह सकते हैं कि स्ट्रिंग एक नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप है। नेम को आप यहाँ रेफरेंस वेरिएबल बोलेंगे। एरे बनाने का तरीका यहाँ थोड़ा डिफरेंट है। जिस तरीके से यहाँ स्क्वायर ब्रैकेट लगाकर एजेस नाम का वेरिएबल बनाया गया है, ये बिल्कुल ना सोचें कि हम एरे बना रहे हैं, बल्कि हम एक वेरिएबल बना रहे हैं जो एरे का रेफरेंस कंटेन करेगा। ये स्क्वायर ब्रैकेट आगे भी लगाए जा सकते हैं और वेरिएबल नेम के पहले भी लगाए जा सकते हैं। ये स्क्वायर ब्रैकेट में कभी भी कोई कांस्टेंट नहीं लिखा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आप एक सिंगल वेरिएबल बना रहे हैं, एरे नहीं बना रहे हैं, बल्कि एरे को रेफर करने वाला एक वेरिएबल बना रहे हैं।
कॉन्स्टेंट्स यहाँ पर भी C, C plus plus language जैसे ही हैं। इंटीजर कांस्टेंट जो कि सीक्वेंस ऑफ डिजिट्स हैं, लॉन्ग इंटीजर कांस्टेंट जिसके सफिक्स में हम कैपिटल एल या स्मॉल एल लिखते हैं। यदि हम किसी नंबर के बाद कोई सफिक्स नहीं लिखेंगे तो वो इंट टाइप का माना जाएगा और वो 32 बिट्स जगह कंज्यूम करेगा। इंटीजर कांस्टेंट चार स्टाइल से चार नंबर सिस्टम में लिखे जा सकते हैं। जब सिंपली हमने लिखा 127 तो ये माना जाएगा डेसिमल नंबर सिस्टम में। जब आप 0x लिखकर कोई नंबर स्टार्ट करते हैं तो वह हेक्साडेसिमल नंबर होता है। जब हम किसी नंबर को 0 से स्टार्ट करते हैं तो वो नंबर ऑक्टल नंबर सिस्टम में होता है। अगर हम 0 के बाद b लिखते हैं तो उसके बाद जो भी नंबर लिखा है वो बाइनरी फॉर्मेट में कंसिडर किया जाएगा। कन्वर्जन, JAVA में कन्वर्जन से रिलेटेड कुछ रूल्स हैं, यानी जब दो अलग-अलग टाइप की वैल्यूज असाइनमेंट के लेफ्ट और राइट ऑपरेंड के रूप में मौजूद हों तो राइट वाला एक्सप्रेशन का जो भी टाइप होगा वो अपग्रेड होकर लेफ्ट वाले टाइप में स्टोर हो सकता है। यानी अपग्रेडेशन तो पॉसिबल है पर डाउनग्रेडेशन पॉसिबल नहीं है। आइए इसको कुछ एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। यहाँ पर एक y नाम का वेरिएबल बना है जो कि इंट टाइप का है, जिसकी वैल्यू हम फ्लोट वेरिएबल x में असाइन कर रहे हैं। हम यहाँ पर टाइप को अपग्रेड कर रहे हैं, यानी y जो इंट टाइप का है वो अपग्रेड होके फ्लोट हो रहा है। तो अपग्रेडेशन यहाँ पॉसिबल है, इसलिए कोई एरर नहीं आएगी। अपग्रेडेशन करने से कोई डेटा लॉस नहीं होता। इसको हम स्पेसिफिकली वाइडनिंग कन्वर्जन भी कहते हैं। इसका उल्टा सोचें, नैरोइंग कन्वर्जन, यानी यदि वैल्यू फ्लोट टाइप की है और उसे इंट टाइप के वेरिएबल में असाइन किया जा रहा है, जैसा कि पहला केस यहाँ पर दिख रहा है, इसको नैरोइंग कन्वर्जन कहते हैं और इसमें एरर आती है क्योंकि इसमें डाउनग्रेडेशन हो रहा है। जो टाइप कन्वर्ट हो रहा है वो फ्लोट से इंट में हो रहा है, तो ये डाउनग्रेड कहलाएगा। ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए इस सिचुएशन में एरर आएगी। यदि आप फोर्सफुली ऐसा करना चाहते हैं तो आप टाइप कास्टिंग कर सकते हैं, जो कि उसकी नेक्स्ट लाइन में लिख के बताया गया है। जब आप इस तरीके से नैरोइंग कन्वर्जन करते हैं तो डेटा लॉस होता है। x की वैल्यू अगर 3.4 है तो ये 3 असाइन होगा y में।
फ्लोट के असाइन 3.5, इस लाइन को ज़रा गौर से देखिए। शायद सी, C++ language में आपको इसमें कुछ भी अजीब ना लगे, लेकिन JAVA का कहना है कि आप डाउनग्रेडिंग नहीं कर सकते, नैरोइंग कन्वर्जन नहीं कर सकते। 3.5 बाय डिफ़ॉल्ट डबल टाइप का होता है और इसीलिए 3.5 फ्लोट नहीं है, तो उसे डबल से फ्लोट में बदलना पड़ेगा। तो ये डाउनग्रेडेशन पॉसिबल नहीं है, इसलिए एरर आएगी। सही तरीका लास्ट लाइन में लिखा हुआ है। आप जब सफिक्स के रूप में एफ लगा देते हैं तो ये माना जाता है कि ये 3.5 फ्लोट है। तो क्या-क्या परमिटेड कन्वर्जन है, आप स्क्रीन को पॉज करके यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। इनके अलावा कोई भी कन्वर्जन परमिटेड नहीं है। यदि आपको आज का लेक्चर यूज़फुल लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आगे और भी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे। Thank you.